हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GK Quiz में। आपका पहला सवाल है, प्रश्न एक, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? सही उत्तर होगा सी कुमारगुप्त ने। प्रश्न दो, नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? सही उत्तर होगा बी बिहार में। प्रश्न तीन, गुप्त काल के सबसे बड़े गणितज्ञ कौन थे? सही उत्तर होगा डी आर्यभट्ट। प्रश्न चार, चीनी यात्री फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था? सही उत्तर होगा डी चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के। प्रश्न पांच, गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? सही उत्तर होगा ए विष्णुगुप्त। प्रश्न छह, मुद्रा राक्षस किसकी रचना है? सही उत्तर होगा बी विशाखदत्त की। प्रश्न सात, गुप्त साम्राज्य का संस्थापक कौन था? सही उत्तर होगा ए श्रीगुप्त। प्रश्न आठ, श्री गुप्त ने कौन सी उपाधि धारण की थी? सही उत्तर होगा ए महाराज की। प्रश्न नौ, गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? सही उत्तर होगा सी चंद्रगुप्त प्रथम को। प्रश्न दस, चंद्रगुप्त प्रथम ने कौन सी उपाधि धारण की थी? सही उत्तर होगा डी महाराजाधिराज की। प्रश्न ग्यारह, चंद्रगुप्त द्वितीय ने कौन सी उपाधि धारण की थी? सही उत्तर होगा बी विक्रमादित्य की। प्रश्न बारह, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? सही उत्तर होगा ए समुद्रगुप्त को। प्रश्न तेरह, अशोक को बौद्ध धर्म की दीक्षा किसने दी थी? सही उत्तर होगा डी उपगुप्त ने। प्रश्न चौदह, अशोक के अधिकांश अभिलेख किस लिपि में लिखे गए हैं? सही उत्तर होगा सी ब्राह्मी लिपि में। प्रश्न पंद्रह, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? सही उत्तर होगा बी बृहद्रथ। प्रश्न सोलह, श्रीनगर की स्थापना किस मौर्य शासक ने की थी? सही उत्तर होगा सी चंद्रगुप्त ने। प्रश्न सत्रह, सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ में कितने सिंह है? सही उत्तर होगा डी चार सिंह। प्रश्न अठारह, शुंग वंश के प्रथम शासक कौन थे? सही उत्तर होगा बी पुष्यमित्र शुंग। प्रश्न उन्नीस, किस वंश को समाप्त करके शुंग वंश की स्थापना की गई? सही उत्तर होगा सी मौर्य वंश को। प्रश्न बीस, पुष्यमित्र शुंग के पुत्र का नाम क्या था? सही उत्तर होगा सी अग्निमित्र शुंग। ये सवाल आपके लिए है। प्रश्न इक्कीस, सांची का स्तूप कहाँ स्थित है? अपना सही उत्तर कमेंट बॉक्स में लिखें। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। धन्यवाद।